हलो दोस्तों एक बर फिर से स्वागत है हमारी ग्यान पर यह यूटूब चैनल पर दोस्तों बी ए सी आई एल के तरब से एक बड़ी अपडेट आ रही है इसमें क्वालिपिकसन की बात करेंगे हम लोग कैसे इसको एपलाई करना यह सब के सारे डिटेल में बात करेंगे इसम से समझ लें जानकारी परप्त कर लें उसके बाद एपलाई करें तो बढ़िया रहेगा दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं जल्दी से वीडियो को और उसका डिटेल डाउनलोड करके देखते हैं यह इसका ओपिशल वेबसाइड है बी-e-c-i-l.com इसका ओपिशल वेबसाइड पे आने के बाद थोड़ा सा नीची आएंगे हम लोग रिकर्मेंट का अप्शन मिलेगा कहीं पे केरियर्स को अप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम लोग किलिक करेंगे नियू इंटर यह के बारे में है जिसका अप लोड़ देट दिया गया है और समिशन देट देट दिया गया है यहाँ से हम लोग भी डिटेल करेंगे जल्दि से किलिक करते हैं और देखते हैं पीडिएप जो डाउनलोड होकी आता है उसमें क्या दिया गया है पांच पेज का ये पीडियेप है जहां से ब्रोडकास्ट इंजिनियरिंग कंसल्टेंट इंडिया लिमेटेड बी-e-c-i-l का दिया गया है ये मिनी रत्न कंपनी है बेकेंसी का नोटिस दिया गया है डेटो गरा दिया गया है डेट हम लोग पहले भी देख चुके हैं 8-11-11 क्या रत्क अप्लाइ कर सकते हैं वेबसाइट दिया गया है उनलाइन रेजिस्टेशन पोटल का जो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा विडियो का बी-e-c-i-l jobs.com ये डेटो गरा इन्पोर्टेंट दिये गया है क्वालिपिकेशन का पोस्ट सब ये सब हम लोग दिखते हैं जल्दी से डिजिंगनेशन क्या है डिजिंगनेशन है इसकी मैन पावर एज स्पेसिपिकेशन दिया गया है इसमें क्वालिपिकेशन की बात करते हैं ITA यहां पर मंगा गया है इलेक्ट्रिकल ट्रेड में और साथी साथ यहां पर 18-45 एज लिमिट होना एटलिस्ट टू यर का एक्सपेनस दिया गया है उसके बाद रिस्फोंसलिटी में यहां पर आप लोगों को पता जाज़ा जाएगा कि इस पोस्ट के लिए अप लोगों को काम क्या करना पड़ेगा बेकंसी की बात करें तो यह इंक्रिजिंग डिक्रिजिंग दिया गया ह बढ़ गढ़ सकता है 1402 वेकंसी यहां निकल के आती है इसके लिए जो पहला वाला है सलेडी की बात करते हैं तो 9301 कैसी दिया गया है दुसरा वाला अनिस्किल्ड वाले के लिए इसके लिए 8 पास एट पास और आईटे वाले के लिए अच्छी कासी वेकंसी है दुस्तों इसमें 293 वेकंसी निकल के आती है देखिए 7613 इसका सलेडी रेंज है तो इतनी जादी वेकंसी निकल के आई है अप लोग इसमें क्वालिफेड है तो मिस तो बिलकुल भी ना करें और विडियो को लाइक करके सेर करें ताकि और भी स्टूडेंट को मिले और यह इसका प्लाल हम लोग उसी को देख लेते हैं अडवर्टाजेमेंट जो हम लोगका है इसको पुरा कंप्लेट देख लेते हैं उसके बाद हम लोग एपलाई करने वाले पे चलते हैं रेजिस्टेशन के जिएगा रेजिस्टेशन फी ओगारा रहेगा 500 रुपिया और यह रहेगा रेजिस्टेशन फी जेनरल और OBC के लिए और SCHT Disability के लिए 250 रहेगा और यहां पे जो डीडी बनाईएगा पेमेंट कीजिएगा उसके लिए यहां पे होल्डर नमर ब्रोड़कास्ट इंजिनर इंडिया लिमिटेट के नाम से रहेगा यह बैंक जो नेम वो बैंक दिया गया है कॉर्पोरेशन दिया गया है बैंक का य दिया है इसका डेट है 1911-2019 से 22-21-2019 तक होगा और कुछ भी अगर कोईरी है डाउट है अपलाई करने में पेमेंड करने में यहां पे दिया हुआ है उसका मेल इडी इसमें मेल से हल्प ले सकते हैं या तो फिर मोबाइल नमबर भी तीन-चार दिये गया है इस सबसे भी डि निकाल के आई है जो बहुत ही ज्यादा है बेगंसी तीनाजार से भी ज्यादा है जरूर इसमें अपलाई करें एट पास और आइट ये वाले के लिए खुसकबरी है तो चलिए वीडियो को खतम करते हैं यही पे नेक्स वीडियो में मिलेंगे हम लोग जल्दी से एक अच् किसी जोब के साथ तब तक के लिए धन्यवाद